Jhunjhunu जिले के सूरजगढ़ कस्बे के अनाज मंडी में दिन दहाड़े व्यापारी के साथ में हुई लूट के मामले में तूल पकड़ लिया है। इसके बाद में व्यापारियों में काफी ज्यादा आक्रोश नजर आ रहा है। मंगलवार को खाद्य व्यापार संघ ने व्यापारियों की एक सामूहिक बैठक बुलाई, जिसकी अध्यक्षता व्यापार संघ अध्यक्ष सीताराम गोयल ने की। इस घटना को लेकर व्यापारियों में काफी नाराजगी भी देखने को मिली। विधायक सुभाष पूनिया भी बैठक में पुलिस की कार्यशैली पर सवाल खड़ते हुए दिखाई दिए, तो वहीं पर व्यापारियों ने चेतावनी देते हुए कहा कि अगर जल्द ही पुलिस ने मामले का खुलासा नहीं किया तो सभी प्रतिष्ठान अनिश्चितकालीन बंद कर थाने का घेराव करेंगे।